Budget दो हज़ार चौबीस की चर्चा चारों ओर है। विपक्ष लगातार इस बजट का विरोध कर रहा है। इसी बीच खबर है कि बीजेपी के मंत्री ने भी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को पत्र लिखकर बजट में एक बड़े बदलाव की मांग की है। जानकारी के मुताबिक सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री nitin gadkari ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को पत्र लिखकर लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस के बीमा प्रीमियम पर अठारह फीसदी GST वापस लेने की मांग की है। एक मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि nitin gadkari ने कहा है कि GST जीवन की अनिश्चितताओं पर टैक्स लगाने के बराबर है। उन्होंने कहा कि सरकार के इस कदम से सेक्टर की ग्रोथ रुक जाएगी। हिंदुस्तान टाइम्स की खबर के मुताबिक nitin gadkari ने निर्मला सीतारमण को लिखे गए पत्र में कहा, आपसे अनुरोध है कि Life और हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पर GST वापस लेने के सुझाव पर प्राथमिकता के आधार पर विचार करें, क्योंकि ये सीनियर सिटीजन के लिए बोझिल हो जाता है। nitin gadkari ने आगे कहा, इस तरह हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पर अठारह प्रतिशत GST इस सेगमेंट के विकास के लिए बाधा साबित हो रहा है, जो सामाजिक रूप से आवश्यक है। जीवन बीमा प्रीमियम पर GST लगाना जीवन की अनिश्चितताओं पर टैक्स लगाने के समान है। यूनियन का मानना है जो व्यक्ति परिवार को कुछ सुरक्षा देने के लिए जीवन की अनिश्चितताओं के जोखिम को कवर करता है, उसे इस जोखिम के खिलाफ कवर खरीदने के प्रीमियम पर टैक्स नहीं लगाया जाना चाहिए। ये जीवन बीमा के जरिए बचत के अंतर उपचार, स्वास्थ्य बीमा प्रीमियम के लिए आयकर कटौती को फिर से शुरू करने और सार्वजनिक क्षेत्र की सामान्य बीमा कंपनियों के कंसोलिडेशन की ओर भी इशारा करता है। गौरतलब है, गडकरी ने वित्त मंत्री को ऐसे समय में ये पत्र लिखा है जब पिछले हफ्ते नरेंद्र मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल के पहले बजट को लेकर सरकार को कई आलोचनाओं का सामना करना पड़ा है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक विपक्ष ने जहां केंद्र पर केवल अपने प्रमुख सहयोगी टी डी पी और जे डी यू शासित राज्यों के प्रति उदार होने का आरोप लगाया है, वहीं सोशल मीडिया पर यूजर्स के एक वर्ग ने सैलरीड क्लास के लिए हाई टैक्स रेट की ओर इशारा किया है। हालांकि बीजेपी की ओर से लगातार इस बजट को बेहतरीन बजट करार दिया जा रहा है। पीएम मोदी खुद इस बजट के सकारात्मक होने की पैरवी कर चुके हैं। इसी कड़ी में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भी विपक्ष के आरोपों को खारिज करते हुए कहा है कि केंद्र ने सभी राज्यों को धन मुहैया कराया है। उन्होंने कहा कि अगर बजट के भाषण में किसी राज्य का नाम नहीं है तो इसका ये मतलब नहीं है कि उसे कवर नहीं किया गया। बहरहाल विपक्ष की ओर से इस बजट की लगातार आलोचना की जा रही है। वहीं इस बजट से आमजन भी कुछ खास खुश नजर नहीं आई। बजट को लेकर आपके क्या विचार हैं? क्या आपको भी nitin gadkari की ओर से उठाया गया ये मुद्दा सही लगा? अपने विचार हमें जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। बजट से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट हम देते रहेंगे आपको। देखते रहिए Live Hindustan.